नमस्कार दोस्तों, pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी कुछ दिनों पहले जब मैंने स्ट्रैटेजी वाला वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आ, किस तरह से यूपी पीसीएस दो हज़ार तेईस की तैयारी की जाए, तो उसमें मैंने ये कहा था कि जब आप मेंस के आप तैयारी करो, जब आप मेंस के लिए अपने लेक्चर्स तैयार करो, अपने जब अपना स्टडी में तैयार करो, तो उसके अंदर आपको एक तरह का लॉन्ग नोट्स और साथ में शॉर्ट नोट्स होना बहुत जरूरी है आपके, क्योंकि जब आप प्रिपरेशन करते हो तो आपको दोनों तरह के नोट्सों की जरूरत पड़ती है, जिसको मैं फुल नोट्स और micro notes मैंने कहा था। तो लगातार लोगों को कमेंट आया कि सर ये micro notes कैसे होते हैं और इसको थोड़ा सा इस पर और आप प्रकाश डालिए, दिखाइए इसमें। तो दोस्तों आज मैं आपको अपने नोट्स दिखाऊंगा कि मैं मैं किस तरह से नोट्स बनाता था और किस तरह से उन नोट्सों की हेल्प से मैंने अपने पहले प्रयास में यूपीएससी और पीसीएस दोनों के पहले पहले प्रयास में ही मैंने इंटरव्यू तक मैं पहुंचा हूं। मैं तो आज मैं आपको नोट्स दिखाऊंगा, साथ में उन नोट्स को किस तरह से यूज करना है और उनका मकसद क्या है, ये नोट्स हम क्यों बनाते हैं और उनका कहां कहां पर इस्तेमाल किया जाएगा, वो सब हम हम इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि मेरे अपने नोट्स कैसे थे। ये आ, मैं बुक है, ये असल में आप एक ही चीज लेकर आया हूं मैं, क्योंकि कोचिंग में मेरे मेरा अपना पढ़ाई जो है वो घर पे रहता है, कोचिंग में जो है वीडियो शूट हो रहा है, ये कोचिंग है। तो यहाँ पर सिर्फ एक किताब पढ़ी हुई थी, ये एक ज्योग्राफी किताब थी, ये आईएएस की क्वेश्चन बैंक हुआ करता था। तो इसमें मैंने क्या किया कि जब भी मैं पढ़ता था तो मैं इस तरह के नोट्स हो रहा था। तो ये देखिए, आप ये देख देख रहे हैं स्टेपल किए हुए नोट्स आप देख रहे होंगे, ये सब मैंने स्टेपल किए हुए हैं। इसमें आपको अगर दिख रहा है, गौर से देखिए इसको, तो आपको दिख जाएगा कि इस पे मैंने एक कीवर्ड्स, देखिए इसमें डायग्राम आप देख लें देख लें या इस यहाँ पे देखिए आप, तो ये इस तरह से नोट्स मैंने क्रिएट किया। यहाँ देखिए, ये दिख रहा है आपको किस तरह डायग्राम, ठीक है, या यहाँ पे और देखिए, तो ये सब मैंने जो नोट्स हैं आप देख लेंगे, सब लोग स्टेपल मैंने कर रखे हैं, ये ये थे, ठीक है। ये देखिए आप, तो होता क्या था कि, कि जब रिवीजन करने का वक्त आता था तो मुझे पूरा नहीं पढ़ना होता था, मैं सिर्फ ये micro notes के माध्यम से मैं रिवाइज कर लेता था। तो जब मैं रिवाइज करूंगा तो मुझे सिर्फ इतना पढ़ना पड़ेगा। तो मेन मेन वो पॉइंट्स होते थे, मेन मेन कीवर्ड्स होते थे कि रिवीजन में मुझे आसान होता है। अगर मुझे कोई दिक्कत आ रही है कि मुझे ये कीवर्ड्स पढ़ने के बाद भी मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि वो क्या चीज लिखी हुई है, तो उसके लिए थ्योरी यहां पर दी गई है, चैप्टर में दी गई है। लेकिन अगर मुझे सिर्फ रिवीजन करना है तो मैं सिर्फ कीवर्ड्स पढ़ लिया करता था। तो इस इसने क्या किया, इसने मुझे बहुत हेल्प किया, मेरे टाइम बहुत बचाया इसने, इस चीजों ने टाइम बहुत बचाया। और आ, ये जो टाइम फैक्टर है ना, ये आपके सफलता के लिए बहुत मैटर करता है। ये इस बात को समझिएगा। देखिए, जब आप लोग मेंस की तैयारी करेंगे, लोग सोचते हैं कि पढ़ाई करना इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मैं एक बात बता दूं, हार्ड वर्क जो है, मैं कुछ दिखा देता हूं मैं आपको। हार्ड वर्क करना, अगर आप सोचो कि मैं बहुत मेहनत कर रहा हूं, अगर आप सोचो कि आप बहुत मेहनत कर रहे हैं और आप कुछ अनोखा काम कर रहे हैं, तो दोस्तों सॉरी, आप कोई अनोखा काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप जैसी मेहनत दुनिया में, मतलब खासकर यूपी के एग्जाम, जो यूपी पीसीएस के एग्जाम की बात करते हैं, तो तीस चालीस हजार लोग आपकी तरह ही मेहनत कर रहे हैं। इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं। देखिए, टोटल लगभग सात लाख लोग होते हैं जो कि फॉर्म भरते हैं। सात लाख लोग हैं जो फॉर्म भरते हैं, ठीक है, जिसमें से लगभग आधे लोग तो कभी एग्जाम देने आते ही नहीं है। आप जब प्री का देने जाओगे तो पचास परसेंट जो लोग हैं कभी एग्जाम देने आएंगे नहीं। तो समझिए कि लगभग तीन लाख लोग ऐसे हैं जिन्होंने प्री का पेपर दिया, प्री एग्जाम गिवन, ठीक है, प्री एग्जाम उन्होंने गिवन अटेंड किया, जिसमें से अगर एक मोटा मोटा जो जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैं देखा है, मुझे लगता है कि लगभग तीस हजार से लेकर चालीस हजार लोग ऐसे हैं जो थोड़े से सीरियस हैं। क्या है? सीरियस है। ये ये जो लोग हैं ये आपके ऐसे लोग हैं जो कोचिंग पढ़ रहे हैं, सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, छह सात घंटा मेहनत कर रहे हैं। तीस चालीस हजार लोग जो है मेहनत कर रहे होते हैं। तो जो आप ये कहते हो कि मैं मैं मेहनत कर रहा हूं, पांच घंटा छह घंटा पढ़ाई कर रहा हूं और बहुत अनोखा काम कर रहे हैं, नहीं भाई, ये तीस हजार चालीस हजार लोग भी आप ही की तरह ही मेहनत कर रहे हैं, तो आप कोई अनोखा काम नहीं कर रहे हैं। तो आप कैसे सफल हो गए और बाकी क्यों असफल हो जाए, मतलब हो जाएंगे या होना चाहिए, या आप उनसे कैसे आगे निकल जाओगे, ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो तीस हजार से चालीस हजार लोग एक टाइम पे मेहनत कर रहे होते हैं। उसके बाद जो ये प्री का एग्जाम देंगे इसमें, तो मान लीजिए वैसे थर्टीन टाइम्स या फिफ्टीन टाइम्स हम लोग कॉल करते हैं, तो लगभग सीट्स अगर पाँच सौ सीट आई हैं पीसीएस में, पाँच सौ वैकेंसीज हैं, तो उसको पंद्रह से गुना कर देंगे अगर, तो आपका हो गया जैसे कि पंद्रह, लगभग साढ़े सात हजार, साढ़े सात हजार लोग आपका मेंस देंगे। कौन देगा? ये मेंस देंगे। साढ़े सात हजार लोग आपका मेंस लिखेंगे, और उसमें आपका अगर तीन गुना लोग बुलाए जा रहे हैं तो पंद्रह सौ लोग जो हैं ये आपका देंगे इंटरव्यू, ठीक है, जिसमें से आपके अंत में पांच सौ लोग फाइनल सिलेक्शन आपका होता है, सिलेक्शन होगा इनका। अब आपको सात लाख लोगों में से इन पांच सौ लोगों के अंदर आना है, और ये एक उसका टाइम टेबल है कि पांच सौ लोगों में आना है, साढ़े सात लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं, पांच सौ लोगों में आना है। तो पहले तो तीन लाख लोग जो होते हैं वो एग्जाम देते ही रहते हैं, तो उसमें तो आप आ ही जाओगे। पहले पहला आपको कोशिश करनी है कि तीस हजार से चालीस हजार लोगों में आओ, जहां पे आप सिंसियर अपने को कह सको कि हाँ भाई मैं पढ़ाई कर रहे हैं, पांच छह घंटा रोज पढ़ते हैं, नोट्स वगैरह हैं, सब कुछ है, तो इसमें आना है। फिर आपको जब प्री निकालेंगे तो सात साढ़े सात हजार लोगों में आना है, जहां आप मेंस जो लोग लिखेंगे, और उसके बाद पंद्रह सौ लोगों में आना है, उसके बाद आपको पांच सौ लोगों में आना है। तो ये जो मैं हमेशा बोलता हूं फनल है, ये क्या है? ये फनल है एक तरह का जो सफलता का जो है फनल कहते हैं इसको मैं। तो अब जब ऐसा होता है सिस्टम, जब ऐसा सिस्टम है, जब इतना हाईली कंपटीशन है, तो उसमें सफलता कैसे प्राप्त करें, ये एक मैटर करता है कि आपकी स्ट्रेटजी क्या है। आप हार्डवर्क क्या कर रहे हो ये मैटर नहीं करता, आपकी स्ट्रेटजी क्या है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं एक बात हमेशा बोलता हूं कि दो ही फैक्टर आपकी सफलता, सक्सेस जो है, आपकी सक्सेस पे दो ही फैक्टर डिपेंड करेंगे कि आपकी आपने स्ट्रेटजी कौन से फॉलो की, आपने स्ट्रेटजी कौन से फॉलो की और आपका डिटर्मिनेशन कितना है, डिटर्मिनेशन कितना है, इच्छा शक्ति, will power. हजारों लोग हर साल एग्जाम देते हैं, बनते कितने? पांच सौ। क्या पांच सौ लोग क्या सबसे इंटेलिजेंट लोग होते हैं? नहीं, पांच सौ लोग सबसे इंटेलिजेंट लोग नहीं होते हैं, सबसे ज्यादा डिटरमाइंड लोग होते हैं। क्या होते हैं? सबसे ज्यादा डिटरमाइंड, सबसे ज्यादा इच्छा शक्ति वाले लोग होते हैं ये, ठीक है, जो कि एक पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं और लगातार फॉलो करते हैं, जिससे अंत में वो सफल हो ही जाते हैं। जादू का कोई फॉर्मूला नहीं है, सफलता जो है वो चमत्कार नहीं है, सफलता एक प्रोसेस है, आपको प्रोसेस फॉलो करना है। इस वीडियो में मैं आपको वही बता रहा हूं कि आपको कैसे प्रोसेस फॉलो करना है, ठीक है। तो सक्सेस जो है आपकी वो सिर्फ इस बात पर डिपेंड करेगी कि आपने स्ट्रेटजी क्या फॉलो की और कितनी शिद्दत से फॉलो की है। अब जब स्ट्रेटजी की बात करते हैं, जो कि आज का हमारा टॉपिक है, खासकर मेंस, क्योंकि नौकरी मिलेगी मेंस क्रैक करके आपको। अब मेंस में पहला स्टेप, जब आप मान लो आप किसी कोचिंग को ज्वाइन करते हो या खुद भी पढ़ते हो तो आपको नोट्स बनाना पड़ता है। तो आप पहले नोट्स बनाओगे, तो पहले तो आप फर्स्ट स्टेज पे तो आपके फुल नोट्स होने चाहिए, फुल नोट्स, कंप्लीट नोट्स होने चाहिए, फुल नोट्स होने चाहिए आपके, ठीक है। आप किताब से पढ़ रहे हो तो ठीक है वो है, या आपने किसी कोचिंग को ज्वाइन कर रखा है तो उसके नोट्स हैं, बुक्स के नोट्स हैं, तो फुल नोट्स हैं। अब मान लेते हैं फुल नोट्स आपको पढ़ने में, let's suppose history की बात करते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री की बात करते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री के फुल नोट्स let suppose हमारे आपके पास तीन सौ पन्ने के फुल नोट्स हैं, पूरे तीन सौ पन्ने के, और इसको पढ़ने में let suppose पचास घंटे लगते हैं। तो क्या यह संभव है कि पचास घंटे आप बार बार दे पाओ? क्योंकि एक बार पढ़ने से तो याद आएगा नहीं, और बार बार कितने बार पढ़ पाओगे आप? तो नोट्स तो आपने बना लिए, बट वो जो नोट्स बने हैं वो याद हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ये भी मैटर करता है। नोट्स तो बना लिए लेकिन वो याद करना भी तो प्रोसेस है। पचास घंटा तो बहुत मुश्किल ना, अब हर बार पचास कितने बार दे दोगे? चलो अब एक बार पढ़ रिवाइज कर लोगे, दो बार रिवाइज कर लोगे, एक बार पचास घंटा दे दोगे, दो बार पचास घंटा दे दोगे, शायद इससे ज्यादा आप नहीं दे पाओगे, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट भी तो पढ़ने हैं। यहां पर आपको micro notes की जरूरत पड़ती है। किसकी जरूरत पड़ती है? micro notes की। micro notes, ये छोटे छोटे नोट्स, ये छोटे छोटे नोट्स, ये छोटे छोटे नोट्स जो हैं आपको सफलता बनाएंगे। ये छोटे छोटे नोट्स, इस तरह के micro notes होते हैं, ये micro notes है जिसपे आप किसी भी चीज के कीवर्ड्स लिखोगे। क्या लिखोगे? कीवर्ड्स लिखोगे आप, कीवर्ड्स। ये कीवर्ड्स क्या होंगे?
किसी टॉपिक में मतलब कुछ है तो चार पांच छह चीजें मेन मेन चीजें होती हैं, आपने वो लिख दिया जिसको देखकर आप समझ सको कि हाँ किस बारे में बात हो रही है, कोई टॉप कोई पॉइंट छूटा भी नहीं और सारे पॉइंट कवर भी कर लिए। इन केस रिवीजन करते समय आपको मतलब कोई पॉइंट पढ़ा वो समझ में नहीं आ रहा, क्लियर अब रिकॉल नहीं हो रहा है, तो आपने फुल नोट्स की तरफ गए और आपने फुल नोट्स को आपने पढ़ाई कर लिया आपने। तो दोनों काम हो गए, एक तो याद भी रहा आपको और दूसरा कहीं फंसे तो आपने कंप्लीट नोट्स तो रखे हुए हैं। तो जब आप इस तरह से तैयारी करते हो तो ही सिलेक्शन आपको मिलता है, क्योंकि जब आप मेंस में जाओगे ना, आप जब पीसीएस मेंस लिखोगे, पीसीएस का मेंस होता है, पांच दिन के अंदर आठ पेपर लिखने पड़ेंगे आपको, एक दिन में दो पेपर होते हैं। उस समय रिवीजन का भी समय नहीं रहता। आप कितने भी अच्छे नोट्स आपने तैयार क्यों ना किए गए हों, अगर आप रिवाइज नहीं कर पा रहे हो तो उसको आप लिख नहीं पाओगे, और लिख नहीं पाओगे इसका मतलब है कि आपने आपकी सारी मेहनत जीरो हो गई, कुछ मतलब नहीं आपका, ठीक है, सारी मेहनत आपकी जीरो है। तो आपने जो लिखा है एग्जामिनर के लिए, आप बस उतनी ही मेहनत आपकी है, ठीक है। तो आप जो लिख जो आपके नोट्स हैं वो आपकी कॉपी में भी आना जरूरी है, तभी सफलता मिलेगी। नहीं तो कई बार देखा गया है कि लोग नोट्स तो बहुत अच्छे बना लेते हैं बट वो कॉपी में लिख नहीं पाते हैं और सफल नहीं हो पाते हैं। अच्छे अच्छे नोट्स बनाएंगे, इधर उधर से कॉपी करके सब नोट्स बना लेंगे, लेकिन रिवीजन नहीं कर पाते हैं तो लिख नहीं पाते हैं। इसीलिए बीच में आपको micro notes बनाने पड़ेंगे, और जब आप उस micro notes को आप रिवाइज के पर्पस करोगे तो आपके सारे नोट जो आपके हैं मेन मेन पॉइंट्स वो सब आपको रिकॉल हो जाएगा और एग्जाम अच्छे तरीके से कर पाओगे। आपको कोई पॉइंट भूलोगे नहीं, सारे पॉइंट कवर कर ले जाओगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा आपका। तो दोस्तों इस तरह से एग्जाम को क्रैक किया जाता है। मैं फिर बोल रहा हूं कि सफलता होना, सफल होना या सफलता कोई चमत्कार नहीं है, ये एक प्रोसेस है। और सबसे इंटेलिजेंट लोग पीसीएस नहीं बनते हैं, सबसे ज्यादा डिटरमाइंड लोग, will power वाले लोग ही पीसीएस बनते हैं जब वो सही स्ट्रेटजी को फॉलो करता है। तो या तो आप जो मैंने बताया है इसको फॉलो कर लीजिए। अगर आपको समस्या आ रही है, नंबर मैंने दिया हुआ है, नीचे दिया हुआ है, वीडियो के नीचे भी आ रहा है, आप मुझे कॉल करके मुझसे बात कर सकते हैं और जो भी आपके प्रॉब्लम्स है मुझसे शेयर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इस वीडियो में आपको जो मैं बताना चाहता था वो आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में इतना ही है, अगले वीडियो में कुछ और टॉपिक लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।